नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में मैं चर्चा करूँ उसका नाम है, आप देख सकते हैं उसका नाम है Indian renewable energy development agency, जिसको हम लोग IREDA नाम से जानते हैं। तो कंपनी के ऊपर पिछले दिनों में एक धमाका परफॉर्मेंस हुआ था। एक दिन में 17% के आसपास जाम देखने को मिला था, अपर सर्किट देखने को मिला था। तो ऐसा कौन सा कारण है जिसके चलते इतना शानदार तरीके से मोमेंटम जर्नी देखने को मिला? देखिए, मैं पहले ही आपको मैं चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा। देखिए, मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी इस लेवल को टच करेंगे, इस लेवल को टच करेंगे तब एक लंबा जर्नी वहाँ से बाउंस बैक करके हो सकते हैं। क्योंकि देखिए सारा चीज़ों को समझिए, आपको क्लियर कट सारे विजन दिख जाएगा। देखिए कंपनी यहाँ पे क्या हुआ, इस लेवल में थोड़ा सा इंतजार किया, यहाँ पे कंपनी होल्ड किया, फाइनली इसको ब्रेक करने के बाद आप देखेंगे रॉकेट की तरफ भागा। इसका मतलब यही लेवल कंपनी के लिए एक बहुत ड-, आ, मतलब सप्लाई जोन है, सॉरी एक डिमांड जोन है। तो डिमांड जोन जब भी कंप्लीट हुआ उसके बाद एक रॉकेट की तरह शेयर भागा। तो उसी जगह पे जब भी आए उस, उस सपोर्ट को वो रिटेस्ट किया और डिमांड जोन को रिटेस्ट किया, उसके बाद फिर से देखिए बाउंस बैक कर रहा है। और अभी जिस तरीके से ऊपर जा रहा है मुझे लग रहा है इजीली वो हायर लेवल को ब्रेक आउट कर सकते हैं। क्योंकि मैं पहले ही आपको मेंशन किया था कि दो तरीके से यहाँ पे सिचुएशन बनेगा। पहले एक सिचुएशन जो है वो यहाँ पे जाकर रुक सकते हैं, यहाँ पे रुकने का कारण क्या है, और दूसरा और एक जगह है जो यहाँ पे रुक सकते हैं। तो वो दो जगह है जहाँ पे रुकने का कोशिश करेंगे। पहले इस जगह में क्यों, 160 में क्यों, क्योंकि देखिए कंपनी जब नीचे आ रहे थे ऊपर जाने की कोशिश किया, पहले 180 के आसपास एक, एक स्ट्रांगली वो रेजिस्टेंस क्रिएट किया, उसके बाद फॉल हुआ, फिर से वो ऊपर जाने का कोशिश किया, 160 में फिर से वो क्या किया, एक बार होल्ड किए, तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना, उसके बाद फॉल हो गया। तो पहली बात 160 लेवल को तोड़ा, दूसरी बात 180 में जाकर अटका। तो इस 180 को अगर ब्रेकआउट करेगा तो वो टारगेट देकर छोड़ेंगे टॉप लेवल तक। तो मैं इसीलिए इस कंपनी के ऊपर बुलिश, आ, आ, सिचुएशन मुझे देखने को मिला, क्योंकि जिस तरीके से फॉल होने के बाद, जिस तरीके से करेक्शन होने के बाद अगर मैं इसको एक ट्रेन लाइन के हिसाब से देखूँ तो आप देख सकते हैं किस तरीके से करेक्शन हुआ और फाइनली उस लेवल को जब भी ब्रेकआउट किया। और मैंने आपको हमेशा बता चुका हूँ कि जब भी कोई कंपनी कोई रेंज को ब्रेकआउट करे तो एक ग्रीन कैंडल और सेकेंड भी ग्रीन कैंडल होना चाहिए। तो इसमें होगा क्या, कंफर्मेशन ज़्यादा मिल जाते हैं। तो दो ग्रीन कैंडल मिला और उसके बाद देखिए ऊपर जाने का, अ, जर्नी स्टार्ट कर चुके हैं। तो आप सारे चीज़ों को इस तरीके से समझिए, ऐसे नहीं कि हर जगह पे आप एंट्री ले लेंगे। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा, अ, मेहनत करना होगा, थोड़ा सा समझना पड़ेगा सारे चीज़ों को।
बैक टेस्टिंग करना होगा, क्या प्रीवियस में भी इसी तरीके से काम हुआ था, अगर हुआ था तो किस तरीके से हुआ था और कहाँ तक गया था। ये सारी चीज़ों को आपको चेक करना पड़ेगा। देखिए मार्केट में पैसा बनाना आसान है, ये बात सही है, और आपको इसके लिए थोड़ा सा मेहनत करना होगा। थोड़ा सा मतलब एटलीस्ट आप हर दिन एक घंटा इस मार्केट के ऊपर दीजिए, आप बैक टेस्टिंग करिए, डेली क्या हो रहा है वो देखिए, तो साथ ही साथ मेरे वीडियोस भी देखिए जहाँ पे सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। और कंपनीज के ऊपर इस तरीके से अप ट्रेंड होने का पीछे रीज़न भी है। आप देख सकते हैं IREDA gets board notes for the 242 billion जो इंडियन रुपीस है वो यहाँ पे बोरिंग्स कंपनी उठाने वाले हैं। मतलब अच्छा खासा कंपनी फाइनेंशियल ईयर 2024 में अच्छा खासा कंपनी खुद कर्जा लेने वाला है। देखिए अगर खुद कर्जा नहीं लेंगे तो दूसरों को वो लोन कहाँ से देंगे, क्योंकि इस कंपनी का काम ही है कर्जा लेना। और दूसरी बात, कंपनीज के ऊपर और एक पॉइंट्स का बहुत इंपॉर्टेंस लगा, वो पॉइंट्स कुछ इस तरीके से है। India's IREDA extend gains on raise in loan, आप देख सकते हैं लोन सैंक्शन भी यहाँ पे हो चुके हैं। मतलब जो लोन लेने का अभी मैं बातचीत आपको बता रहा था, आ, वही लोन्स यहाँ पे सैंक्शन भी हो चुके हैं, जिसके चलते कंपनी के ऊपर एक बिग मोमेंटम जर्नी देखने को मिला। तो देखिए कंपनी को अगर खुद लोन मिले, खुद पैसा मिले, उस पैसे को वो क्या करेंगे, कस्टमर्स को देंगे, और कस्टमर से वो क्या कमाएगा, इंटरेस्ट कमाएंगे। तो इस तरीके से सिचुएशन देखने को मिला है, तो जिसके चलते मैं इस कंपनी के ऊपर बुलिश ऑब्वियसली हूँ। तो आपकी क्या राय है इस कंपनी के ऊपर, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करें, उसका नाम है BAJAJ FINANCE। देखिए BAJAJ FINANCE के ऊपर एक बहुत गुड अपडेट है। फाइनली कंपनी का क्वार्टर फोर का डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट यहाँ पे आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगा। उससे पहले एक वीकनेस पॉइंट भी है, वो पॉइंट के कारण पिछले दिनों में एक थोड़ा सा करेक्शन मोमेंटम देखने को मिला। BAJAJ FINANCE ऊपर तो जा रहा था और 200 डेज ईएमए को वो रिटेस्ट किया, उसके बाद देखिए यहाँ से फॉल होने का सिचुएशन बना। अभी देखिए कितना गिरेगा कि यहाँ से ऊपर जाएगा वो तो बाद में पता चलेगा। तो मुझे नहीं लग रहा कि वो ऊपर जा पाएंगे, क्योंकि आसानी से उस ऊपर जा पाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से ब्रेकआउट किया है 200 डेज मूविंग एवरेज को, तो उस बेसिस में देखा है तो कंपनी को उस 200 डेज ब्रेक, ब्रेक करने के बाद, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए 200 डेज मूविंग एवरेज को ब्रेक किया, मगर उसके ऊपर स्टेबल नहीं हुआ, मतलब नेक्स्ट कैंडल ग्रीन नहीं बना। अगर नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बनता तो कंफर्मेशन मिल जाते, मगर ऐसे हुआ नहीं, क्योंकि पहले भी अगर डेटा देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ऊपर साइड से जब ब्रेकडाउन किए थे उसके बाद नेक्स्ट कैंडल रेड कैंडल बना, तो इसका मतलब वो डाउन साइड में जाने का कोशिश करेंगे। उसी तरीके से अगर प्रीवियस डेटा भी देखेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्या बना, एक ग्रीन कैंडल बना, नेक्स्ट रेड कैंडल तो बना मगर उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं हुआ, मगर दो दिन बाद देखिए ग्रीन कैंडल क्लोजिंग दिया, इसलिए ऊपर गया। तो कहने का मतलब है कोई भी लेवल को अगर ब्रेक कर रहा है तो वहाँ पे कंफर्मेशन होना चाहिए। हाँ, कंफर्मेशन यहाँ पे भी हो जाएगा अगर कोई भी ग्रीन कैंडल फिर से इस हाई लेवल को ब्रेक कर दिए तो एक कंफर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा। इतने सारे चीज़ बोलने का जो मेन मकसद है, कंपनी के ऊपर एक जो अपडेट है वो मैं आपको जरूर दिखाना चाहूँगा। देखिए नमूरा, नमूरा आप सभी जानते हैं एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है। उन्होंने डाउन ग्रेड्स का अपडेट दिया BAJAJ FINANCE के ऊपर। मतलब उन्होंने ये कहा कि कंपनीज के ऊपर गिरावट का माहौल देखने को मिल सकता है। फॉर्म अब देख देख सकते हैं टू हंड्रेड डेज जो ई एम ए है इसी के बाद बताया जा रहा है टू हंड्रेड फ्रॉम सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अभी इसका जो टारगेट है आ, वो वो कौन सा चल रहा है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ही कंपनी का करेक्शन होने का चांसेस है। अभी देख सकते हैं उन्होंने क्या किया, buy adjusted price target to seven thousand two hundred से फ्रॉम सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। मतलब उन्होंने जो जो बाइंग टारगेट एडजस्टमेंट करने का जो अनाउंसमेंट किया सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक जो अनाउंसमेंट था वो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड कर दिया गया। तो अभी करंट प्राइस कितने चल रहा है, करंट प्राइस चल रहा है seven thousand two hundred five two seven thousand five hundred fifty के आसपास। तो कहने का मतलब है कि कंपनीज के ऊपर बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन हमेशा खुद की टारगेट रेशियो चेंजेस करते रहते हैं। तो जो लोग बड़े इंस्टीट्यूशन को देखकर फॉलो करके काम करते हैं उसके लिए मैं एक ही बात कहूँगा कि ब्लाइंडली किसी किसी व्यक्ति की बात मत सुनना, किसी भी कंपनीज के काम मत करना देखकर, तो वहाँ पे आपको बहुत बड़ा दिक्कत और सामना भी पड़ सकते हैं। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि कंपनी के जो परफॉर्मेंस है इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि कंपनी बेकार है, कंपनी ज़बरदस्त है और इंडिया की लीडिंग कंपनी है। इसके ऊपर अगर आप डर रहे तो बाकी Stock Market के ऊपर आपको काम नहीं करना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि इस कंपनी जिस तरीके से रिटर्न दिया, जिस तरीके से ग्रोथ किया वो देखने का लायक है, क्योंकि सेल्स ग्रोथ भी बहुत तगड़ा है, प्रॉफिट ग्रोथ और भी तगड़ा है और रिटर्न ऑफ इक्विटी भी बेस्ट है और कंपनी धमाका रिटर्न भी दिया। एक साल में आपको ऐसे नहीं लगेगा कि कंपनी पंद्रह परसेंट के नीचे आपको एवरेज रिटर्न नहीं दिया, तो उससे भी ज़्यादा रिटर्न दिया। मैं एवरेज रिटर्न पंद्रह परसेंट के आसपास यहाँ पे पकड़ के चल रहा हूँ। बाकी इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर प्रोमोटर से लेकर F I D S public हर किसी के पास आपको अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाएगा। जहाँ पे आपको प्रोमोटर के साथ, प्रोमोटर के पास fifty four percent, F I S के पास ट्वेंटी परसेंट, डी एस के पास चौदह परसेंट और पब्लिक के पास दस परसेंट। तो बेस्ट तरीके से कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। तो बाकी आपकी क्या राय है, आपके क्या ओपिनियन है, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट कंपनी उसका नाम है जोमाटो। देखिए जोमाटो आप सभी जानते हैं, जोमाटो एक आ, ऐसे कंपनी है जो बहुत आ, बहुत मतलब ख़राब सिचुएशन के बाद कंपनी आज खुद को अलग लेवल में रिप्रेजेंट किया। कंपनी आज लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करके ऊपर जा रहा है। तो इसका आ, जो नज़रिया है वो मैं आपको पहले ही डिस्कशन कर चुका हूँ कि किस तरीके से पैटर्न्स क्रिएट करके वो ऊपर जाने का कोशिश कर रहे हैं। चलो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। आप देख सकते हैं जोमेटो के ऊपर जो लंबा जर्नी है, लंबा जर्नी का मतलब क्या है, कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर एक लेवल बना था, वहाँ पे क्या बना, कब बना, उसके बाद एक हैंडल बटन बना और कप विद हैंडल बटन बनने के बाद जो मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ वो 74% के आसपास है। तो एक बिग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे कंपनी के ऊपर देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए जब कप बना था उसके बाद रिटेस्ट किया और हैंडल जब बना तो हाई वॉल्यूम के साथ कंपनी ब्रेकआउट किया। देखिए ऐसे नहीं कहूँगा कि यहाँ से डायरेक्टली जाकर टारगेट दे देंगे, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है टारगेट पाने में, क्योंकि जल्द से जल्द टारगेट होगा ऐसे कोई गारंटी नहीं है। हाँ, आपको एक चीज़ को याद रखना होगा कि कंपनी के ऊपर जिस तरीके से परफॉर्मेंस है, अभी जिस तरीके से कंपनी का रिजल्ट भी आया और वो भी देखने का लायक है, क्योंकि company loss making company first time 2 crore से प्रॉफिट स्टार्ट किए, उसके बाद 36 करोड़ बना, उसके बाद 138 करोड़ बना। इसका मतलब बेस्ट तरीके से कंपनी प्रॉफिट को जनरेट कर रहा है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर मैं तो पुलिस हूँ, आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। Thank you.